हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि बारह राशियां क्या कहती हैं, किसका भाग्योदय होगा, कौन विदेश जाएगा, आयात निर्यात से किसको धन मिलेगा, कौन गाड़ी खरीदेगा, कौन घर बनवाएगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, शेयर ट्रेडिंग से किसको लाभ होगा, सारी बात बताएंगे। किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतना, उपाय क्या करना है। आइए शुरू करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज आपको वाहन सुख प्राप्त होने का योग बन रहा है। घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीदने का अवसर बन मिलेगा, निर्माण कार्यों हो सकता है, सुख के संसाधनों बढ़ोतरी होगी, स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। यश पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में पूंजी निवेश करते तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। आपके पारिवारिक जनों से संबंध अच्छे होंगे, शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। अगर सेना या पुलिस में नौकरी के लिए प्रयत्न करें तो आपको नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतें, जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। उपाय क्या करना है, संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। और शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है आपका केसरिया और लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। आय से अधिक व्यय का योग बन रहा है, तो खर्च पर कंट्रोल करें। अकारण मन अशांत रहेगा तो मन को नियंत्रण में रखें। पराक्रम से धन लाभ होगा। आज अपने मित्रों के साथ मिलने से मन खुश रहेगा, शुभ समाचार मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से धन लाभ मिलेगा। दूर देश की यात्रा हो सकती है। यदि आप लेखक हैं, साहित्यकार हैं तो आपको लाभ मिलेगा। पारिवारिक स्थिति बहुत ही अच्छी होगी और माता के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। सावधानी क्या बरतनी है, लक्ष्य के प्रति सचेत रहें। उपाय क्या करना है, सफेद वस्त्र का दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है डार्क नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपके रोग और शत्रु विरोधी परास्त होंगे। आज आपकी समस्याओं का समूल समाधान होगा। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी। कई क्षेत्र से, अनेक प्रकार के क्षेत्रों से धन लाभ होने की संभावना बन रही है। फिर भी मन खिन्न रहेगा। सेहत को लेकर के चिंता हो सकती है, तो सेहत पर विशेष ध्यान दें। अपने मन को नियंत्रण में रखें, पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव रहें। नकारात्मक लोगों से दूर रहना आपके लिए अच्छा रहेगा और अपना कार्य करें, उसमें आपको काफ़ी प्रगति का बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है, सावधानी ये बरतनी है आपको कि अपने सेहत पर विशेष ध्यान दें। उपाय क्या करना है, हरा चारा या हरा मटर गाय को खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है लाइट हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण।
अब आइए हम बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपको अपने विद्या के द्वारा, बुद्धि के द्वारा धन लाभ प्राप्त होगा। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी, धनागम का योग बन रहा है, रोजी रोजगार के अवसर मिलेंगे, रोग और शत्रु पर विजय प्राप्त होगी, मन प्रसन्न रहेगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से आपको काफ़ी मन से में खुशी रहेगी। शुभ समाचार मिलने का योग बन रहा है, पिता का सुख मिलेगा, भाइयों का सुख मिलेगा, भाई बहन के लिए, नौकरी के लिए, व्यापार के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। अगर कोई बहन या भाई अविवाहित है तो विवाह होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है, तनाव से दूर रहें। उपाय क्या करना है, असहाय को दूध पिलावें, खाना खिलावें, उसकी मदद करें। शुभ अंक है चार, शुभ रंग आप व्हाइट, लक मीटर आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको आय से अधिक व्यय हो सकता है, उसमें संतुलन स्थापित करने की जरूरत है। जितना आय हो उससे ज़्यादा व्यय न करें और आय व्यय में सामंजस्य स्थापित करना आपके लिए अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहें, अनेक प्रकार के क्षेत्र से धन लाभ होगा, परेशानियां दूर होंगी, आत्मबल में बढ़ोतरी होगी, आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी। कार्य पूरे होने से मन प्रसन्न रहेगा, चतुर्दिक विकास होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, जल्दबाजी के कामों से बचें, नहीं तो नुकसान हो सकता है। उपाय क्या करना है, दाल भरी पूड़ी गौशाला में गाय को खिला में अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है छः, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपके आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी, विद्या बुद्धि से धन लाभ मिलेगा, मान सम्मान मिलने का योग बन रहा है, पिता का सुख मिलेगा, माता का सुख मिलेगा, परिवार में शुभ कार्य होने की संभावना बन रही है, परिजनों से लाभ मिलेगा, पिता का सहयोग मिलेगा और जो अपने मित्र मंडली है उससे आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, सावधानी आपको ये बरतनी है कि जो आपकी योजनाएं हैं उसको गुप्त रखने की आवश्यकता है। उपाय क्या करना है, गाय को हरा चारा खिलावें, भगवान श्री गणेश को दुर्वा अर्पित करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हल्का आसमानी, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपको चतुर्दिक लाभ के अवसर मिलेंगे। सुख के संसाधनों बढ़ोतरी होगी, घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, कोर्ट कचहरी से लाभ मिलेगा, माता पिता का सुख मिलेगा, माली हालत में उत्तरोत्तर सुधार होगा। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के जो विवाद है समाप्त होगा, चतुर्दिक विकास होगा, अनेक प्रकार के क्षेत्र से धन लाभ होगा, घर में शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के विवाद समाप्त होगा और कोर्ट कचहरी के मामलों में से आज आपको बड़े पैमाने पर लाभ होगा, शेयर ट्रेडिंग से धन लाभ होगा। सावधानी क्या बरतनी है, आय और व्यय पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना है, मोती या सफेद वस्त्र दान करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको आय से अधिक व्यय का योग बन रहा है, दूर देश की यात्रा का योग बन रहा है, घर बनाने का योग बन रहा है। रुका हुआ धन प्राप्त होगा, संततियों से मन प्रसन्न रहेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। धन दान के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, शेयर ट्रेडिंग से धन मिलेगा।
सरकार से लाभ मिलेगा। पुलिस या सेना में है तो आज आपको बड़े पैमाने पर अवार्ड मिल सकता है। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, हनुमान जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा और चोला चढ़ाना उचित रहेगा। शुभ अंक एक, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर सात, हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको विभिन्न प्रकार के स्रोत से आय के संसाधन प्राप्त होंगे। आपका जो रुका हुआ कार्य है वो संपन्न होगा। धन की स्थिति अच्छी होगी और कुछ शुभ समाचार मिलेगा। परिजनों से थोड़ा विवाद हो सकता है, पारिवारिक स्थिति अच्छी हो सकती है। घर परिवार में कई महत्वपूर्ण कार्य होंगे, मन थोड़ा उद्विग्न हो सकता है। कई चीज़ों को लेकर के मन आपका थोड़ा सा घबराहट रहेगी, बेचैनी रहेगी। पॉजिटिव सोचें, पॉजिटिव करें और कोर्ट कचहरी के मामलों से बचने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी, विवादों से बचे। उपाय क्या करना है, पीला वस्त्र दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है बैगनी, लक मीटर छः, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक है, आपको भूमि भवन खरीद सकते हैं, इसका प्रबल योग बन रहा है। संततियों का सुख मिलेगा, आत्मबल में बढ़ोतरी होगी, धन लाभ का योग बन रहा है। यात्रा, तीर्थाटन, देशाटन से लाभ होगा। जो भी कार्य रुके हुआ है सब संपन्न होगा। पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। सावधानी क्या बरतनी है, मुकदमा और विवाद इत्यादि से बचें। उपाय क्या करना है, काला तिल दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपको सरकार से लाभ मिलेगा। तेज गति की गाड़ी न चलावें, राज सत्ता से लाभ मिलेगा। आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, आत्मबल में बढ़ोतरी होगी, नई नौकरी का योग बन रहा है। नेत्र से थोड़ी पीड़ा होने की संभावना बन रही है। आय के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी। कोई भी कार्य सोच समझ करके करने की जरूरत है। नया काम शुरू करने के पहले बड़ों की राय ले लें और षड्यंत्रकारी विफल होंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे, पिता का सुख मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, साझेदारी में व्यापार करने से बचें। उपाय क्या करना है, काली गाय को हरा चारा जरूर खिलावें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपको यात्रा से लाभ मिलेगा। भाषा में परिवर्तन करें, कटु भाषा का प्रयोग करने से बचें। भाग्य में बढ़ोतरी होगी, संततियों का सुख मिलेगा, नौकरी में पदोन्नत का योग बन रहा है, अनेक प्रकार के क्षेत्र से धन लाभ का योग बन रहा है और आपके कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, किसी से कहा सुनी करने से बचें। उपाय क्या करना है, पीला वस्त्र किसी सुहागन महिला को दान करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है नौ, हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्दिक विकास हो, प्रगति हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि हो। आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है आठ। तो आज खास तौर से आठ सत्रह, छब्बीस तिथि की जो जन्मे जातक होते हैं उनका मूलांक होता है आठ। आठ नंबर के लोग काफ़ी संघर्ष करते हैं, संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। इनकी अपनी व्यक्तिगत कोई जीवन नहीं होता, दूसरों को आगे बढ़ाने में इनकी बड़ी भूमिका होती है। मेहनत करके परिवार के लिए, दूसरे के लिए काफ़ी मेहनत करके उनको आगे बढ़ाते हैं। और इस तरह के लोग संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। संघर्ष इनका गहरा नाता होता है। प्रॉपर्टी से लाभ होगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। दूर देश की यात्रा होगी, अचानक कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक का कालखंड आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छा है। घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, नया कार्य होगा, घर में नया मेहमान आएगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः जुलाई, अगस्त, सितंबर थोड़ा संघर्ष का रहेगा, चुनौतियां आ सकती हैं, हेल्थ को लेकर के चिंता हो सकती है। पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर अंतिम तीन महीने काफ़ी बेहतरीन है। उत्तरोत्तर विकास प्रगत होगा, चतुर्दिक विकास होगा, सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी और संघर्ष समाप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्सा नहीं करना है, कोई चीज़ कल पर नहीं टालना है और अंतरात्मा की आवाज़ को सुन के कार्य करना है। उपाय क्या करना है, आप संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान जी को चोला अर्पित करें और हनुमान जी का हनुमान चालीसा का पाठ करें, अच्छा रहेगा। और मंगलवार के दिन क्या करें कि हनुमान जी को ये केसरिया कलर का सिंदूर ले लें और चमेली का तेल मिलाकर के उनके पैरों पर लेप लगावें। हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि सोमवार के दिन क्या उपाय करें, क्या पूजा पाठ करें जिससे आपका सोम ग्रह ठीक हो। सोमवार के दिन जो जन्मे जातक होते हैं या जो सोमवार के दिन, दोबारा करेंगे। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। सनातन धर्म में सोम दिन का बड़ा महत्व है। सोमवार दिन जो है चंद्रमा के नाम पर, सोम मन होता है चंद्रमा, तो चंद्रमा के नाम पर इसका नाम सोमवार पड़ा। सोमवार दिन के स्वामी होते हैं भगवान शिव, भगवान शिव के लिए समर्पित है। यदि आपकी कंसंट्रेशन लेवल खराब है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लग रहा है, तो आप क्या करें कि सफ़ेद सफ़ेद आटा बच्चे से टच करा के उसको दान करा दीजिए। दूध किसी गरीब को पिला दीजिए। चांदी का सिक्का या चांदी का चंद्रमा बनवाइए और नदी में प्रवाहित कर दीजिए। आप देखेंगे कि आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। और क्या करें कि सफ़ेद रंग का वस्त्र दान करें। छोटे छोटे उपाय है, अगर ये करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरी बात का ध्यान रखना कि अगर कोई व्यक्ति की कंसंट्रेशन नहीं हो रहा है तो ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र का जप करेगा तो उसकी कंसंट्रेशन लेवल बढ़ेगा। चांदी का एक कड़ा बच्चों को पहना दीजिए ताकि उसकी पढ़ाई लिखाई हेल्थ अच्छा रहे।
जिनकी जीवन और मृत्यु से संघर्ष कर रहे हैं, वो मंत्र पढ़े, ओम हरोंग जू सह, ओम हरोंग जुम सह। अगर आप इस मंत्र का जप करते एक माला तीन माला, तो आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा, धन की वृद्धि होगी और आप उत्तरोत्तर प्रगति करेंगे। छोटे छोटे उपाय करके अपने लाइफ को अच्छा कर सकते हैं।